किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आप सबको पता है कि मैंने 1 से 3 मई को अपने सघन बागवानी के अमरूद की कटिंग की थी। ये अमरूद के पौधे 8 बाई 5 फीट पर लगे हुए हैं और कटिंग के समय की मैंने आपको वीडियो दिखाई थी कि कटिंग के बाद और कटिंग करते समय पौधे कैसे लग रहे थे। जो मैंने सावधानी ली कटिंग की और कुछ आप लोगों को बताई थी, वो सब मैंने आपसे साझा की थी। किसान साथियों, उसके बाद 12 मई को मैं फिर अपने खेत पर गया था और लगभग 10 दिन बीत चुके थे।
आपको आराम से ये देखिए कितना अच्छा
क्योंकि कटिंग आधे खेत की पहली तारीख को हो गई थी, कुछ 2 को हुई थी और 3 को पूरी हुई थी कटिंग।
ये पूरा
जो मैं 12 तारीख को गया था वो भी मैंने जो प्रोग्रेस हुई थी आप लोगों के साथ साझा की थी। 10 तारीख को बहुत बारिश हुई थी और जब मैं 12 तारीख को पहुंचा तो खेत गीला था और मैंने आपको दिखाया था कि जो नए कल्ले निकल रहे हैं उनकी क्या प्रोग्रेस है। किसान साथियों, इन वीडियो को मुझे आपके साथ साझा करने का एक उद्देश्य है कि आप हर स्टेज पर यानी हर स्थिति में देखें कि कटिंग का क्या प्रभाव पड़ता है पौधों पर। और मैं चाहता हूं कि एक साल के बाद आप लोग इसमें पारंगत हो जाएं और इससे आपको फ़ायदा मिले। मुझे पूरा विश्वास है कि इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। किसान साथियों, कल 19 मई को मैं फिर अपने फार्म पर गया था और जब मैं फार्म पर पहुंचा तो तभी मैंने एक रोटावेटर बुलाया हुआ था, वो उसकी गुड़ाई कर उसने काम ख़त्म किया था। किसान साथियों, जैसे ही मैंने खेत को देखा तो मुझे इतनी अपार प्रसन्नता हुई कि आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। पौधों में जिस प्रकार कल्ले निकल रहे थे, मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे वो समय है जब हमने अपने बच्चे पाले थे। मैं ये चीज़ें क्या उनमें परिवर्तन आया और कैसे लग रहे हैं, ये मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। आप देखेंगे कि लगभग सभी पौधों में कल्ले आ चुके हैं और हर कम से कम कल्ले की स्थिति जो मेजोरिटी में है, अधिकतम स्थिति में है, उसमें तीसरा जोड़ा पत्ती का निकल चुका है। कुछ में तीसरा निकल रहा है और कुछ में तीसरा निकल चुका है, वो चौथे जोड़े पर है।
आप ये भी देखेंगे कि मैंने ये भी दिखाया है कि जो कलियां शुरू हुई है आनी, बहुत नन्ही नन्ही सी कलियां हैं, वो किस पत्ती के जोड़े पर है। आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि अमरूद में दूसरी पत्ती के जोड़े पर या तीसरी पर कलियां निकलती हैं, पर कल मैं बड़ा अचंभित था कि अधिकतर पौधों में मुझे दूसरी पत्ती पर निकली। मेरे ग्रुप में जो भी किसान है, मैंने सबसे कहा है कि आप इस चीज़ को नोट करें कि किस वैरायटी यानी किस प्रजाति में कौन सी जोड़े पर आपकी कलियां निकलती हैं। किसान साथियों, आइए थोड़ा सा देखिए दो मिनट के लिए कि बाग की कैसी स्थिति है। चलते हैं, देखते हैं नए कल्ले और कलियां कैसी निकल रही है। पत्ती, पहली पत्ती फर्स्ट पेयर, सेकंड पेयर पर ये कली आ गई है, ये देखिए आप। किसान साथियों, कोई समस्या है, ये देखिए, ये इसमें कोई समस्या है, कोई कीड़ा है जो इसको खा रहा है। भरपूर मात्रा में देखिए आप, एक दो तीन चार आठ कल्ले हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच दस कल्ले हैं, ये देखिए कितने हैं। चलिए मैं आपको थोड़ी सैर कराता हूँ बाग की। इसमें थोड़ा कम चला है, ये भरपूर है। ये देखिए, फिर पहली पत्ती दूसरी पत्ती पर कलियाँ आ गई, तीसरी पर आ गई, ये देखिए कितना। अभी आपने देखा कि कितने अच्छे कल्ले निकल रहे हैं और पौधों में जो उसमें कल्ले निकले हैं उनमें कलियां भी शुरू हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं दो बातें मुख्य रूप से आपके सामने करूँगा। ये थी हमारी खुश होने की स्थिति। अब थोड़ी सी इसमें सावधानी भी बरतनी है, तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको इस समय क्या सावधानियाँ बरतनी है।
जब भी मैं बाग में जाता हूँ तो मुझे पता चल जाता है कि ये पौधा कुछ मेरे से कह रहा है और उस पौधे में कुछ ना कुछ कमी होती है। किसान साथियों, ये देखिए दो पौधों में जो मेरे छोटे पौधे हैं उनमें मुझे ये इल्ली दिखाई दी। ये क्यों आई है इसका मैं बाद में करूंगा। अब मेन जो इस टाइम मुख्य बात है वो है बड़े पौधों की। चलिए आप देखिए, बड़े पौधे में ये देखिए पत्तों में कुछ मुड़न सी है थोड़ी सी, और कुछ पत्ते ये भी लग रहे हैं कि खाए हुए हैं। जैसे ही आपको ये महसूस होता है कि पत्तों को कोई जानवर या कीट खा रहा है तो आपको ये पता करना है कि वो जानवर क्या है और कितनी तेज़ी से हमारे पत्तों को खा रहा है। बहुत ही मुख्य समय है ये कि आपको इन पत्तों की बिल्कुल सुरक्षा करनी है। अगर इस टाइम पत्तों को नुकसान होगा तो पूरी बढ़वार को नुकसान पड़ेगा और अंततः हमारे फलों को नुकसान होगा। तो मुझे ढूंढते ढूंढते देखिए एक ये मकड़ी मिली। ये मकड़ी जो एक तरह का जाला सा भी बुन देती है और ये इस तरह से पत्तों को खाती है और कोई और भी चीज़ है जो पत्तों को खा रहा है। अब मैंने अपने जो मेरे ग्रुप है मैंने वहाँ पर ये दिखाया और ये बात की, तो मुझे एक इसमें स्प्रे करने पड़ेगा तुरंत ही। बात स्प्रे की नहीं है, बात ये है कि ये हुआ क्यों। किसान साथियों, मेरे खेत के तीन तरफ देखिए, मैंने उड़द बोए हुई है, तीन तरफ उड़द हैं और दो तरफ मेरे जो पॉपुलर के पेड़ हैं वह हैं। एक कारण यह है कि अभी कुछ दिन तक, कल से पश्चिम की हवा चलनी शुरू हुई है जिसे हम लू कहते हैं। टेम्परेचर 39 डिग्री हो गया है टेम्प, और इस हवा को, गर्म हवा को हम लू कहते हैं, जिसमें अधिकतर कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। लेकिन इससे पहले पूरब की हवा चल रही थी और पूरब की हवा, उड़द और ये पॉपुलर के पेड़, ये तीनों मिलकर कीटों के लिए वरदान साबित थे। जबकि मैंने पहले एक स्प्रे कराया था, लेकिन फिर भी कुछ कीटों का प्रकोप रह गया। ये आपको ध्यान करना है। इसीलिए मैं बार-बार ये कहता हूँ कि अपने बाग में तीन दिन में एक बार अवश्य जाइए। देखिए, जो मेरा सहायक है, जो मेरा वर्कर है, उसे मैं बार-बार कहता हूँ कि मुझे बताओ, लेकिन उसकी समझ में इतना नहीं आता। उसने मेरे को ये नहीं बताया। और जब मैंने आके पहला काम मैं देखता हूँ मेरे पत्ते कैसे हैं, तो मैं ये पता करता हूँ और मैं फिर उसका इलाज करता हूँ। किसान साथियों, जब आप कटिंग करें और उसके बाद कल्ले देखें तो अपने खेत में कम से कम तीसरे दिन जाइए और ये देखें इनमें कोई बीमारी तो नहीं है या कोई कीट तो नहीं आया है। या तो उसका पहले से इलाज करिए कि कोई ना आए, और अगर आ गया है तो उसका तुरंत इलाज करिए। ये तो हुई पहली बात, सावधानी। किसान साथियों, जो मैं दूसरी बात कर रहा हूँ, आपको याद होगा मैंने जो कटिंग की वीडियो थी उसमें एक मैंने ग्रोथ रेगुलेटर का जिक्र किया था। मेरे को कुछ किसान भाइयों के फ़ोन भी आए थे, उन्होंने कहा था कि त्यागी जी आप कौन सा ग्रोथ रेगुलेटर करेंगे।
किसान साथियों, मैं थोड़ा इसके बारे में बताना चाहता हूं कि ये ग्रोथ रेगुलेटर क्या होता है। एक किसान भाई ने मुझे अपनी अमरूद की कटिंग के बाद में जो बढ़वार हुई एक छोटी वीडियो भेजी थी, उसे देखकर मुझे बड़ा अचंभा हुआ कि मैं उसको कैसे समझाऊं। किसान भाइयों, कटिंग के बाद इतने कल्ले निकलेंगे, अगर आपने सब कल्लों को इसी तरह बढ़ने दिया तो इतना घना रूप ले लेंगे ये कि पौधे के अंदर हवा और प्रकाश का जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और जब ये दोनों चीज़ें नहीं जाएंगी तो फल तो अधिक आ ही रहा है, चूंकि कल्ले अधिक हैं, लेकिन वे फल न इतने स्वादिष्ट होंगे और न ही उनकी साइज बढ़ेगा, यानी उनकी बड़ी मात्रा होगी। इसलिए पौधे में ये जाना बहुत ज़रूरी है। किसान साथियों, अब मैं जो 27 तारीख को जाऊंगा तो वो दिन मैंने निश्चित किया। अब मैं ये बताता हूं कि मैंने 27 तारीख ही क्यों की। किसान साथियों, कल्ले जितने भी निकलने हैं वो 25 दिन में निकल चुके होते हैं। अगर 10% या 5% कल्ले बची भी रहे हैं जो बहुत छोटे-छोटे लग रहे थे, वो भी निकल चुके होंगे और कलियों का समय आ चुका होता है, जो उन पर कलियां बनती हैं वो समय आ चुका। इस समय हमें ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करना चाहिए। अब ये ग्रोथ रेगुलेटर क्या होता है? ग्रोथ रेगुलेटर में हम पौधे की वानस्पतिक वृद्धि, यानी उसमें बहुत अधिक पत्ते की बढ़वार न हो, लेकिन जितनी ऊर्जा पौधे की है हमारे पास संचयित है या जब पौधे के पास है, वो उसके फूलों और फलों में जाए, इसे हम ग्रोथ रेगुलेटर कहते हैं। इसके हमें दो फायदे होते हैं। एक तो हमारे फूल स्वस्थ होंगे, फूल गिरेंगे नहीं, फल बनने में सहायक होंगे, और दूसरे जो इसकी पत्तों की जो बढ़वार होती है वो थोड़ी कम होगी और उतनी एनर्जी आपके फूलों में और फलों में जाएगी। अब किसान साथियों, ये सवाल आता है कि ग्रोथ रेगुलेटर कौन सा हो। आप देखेंगे कि ग्रोथ रेगुलेटर कई हैं। आपको याद होगा एक बार मैंने ये भी जिक्र किया था कि आप 30 दिन बाद, कटिंग के 30 दिन बाद एक बोरोन 1 ग्राम प्रति लीटर और चिलेटेड जिंक 2 ग्राम प्रति लीटर का स्प्रे करेंगे। ये भी फलों को सेट होने में सहायक होता है। लेकिन हमारे ग्रुप में और जो हमारे अनुभवी किसान हैं और जो एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने ये कहा कि नहीं, आप जो है ना एक ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करें और देखें। आप चाहे तो दो भी कर सकते हैं। तो आप अगर ग्रोथ रेगुलेटर के नाम से सर्च करेंगे तो कई आएंगे। तो मैंने जो चुनाव किया है वो किया है लिहोसिन का। ये BASF कंपनी का लिहोसाइन करके एक ग्रोथ रेगुलेटर आता है, जिसको हम पानी में मिलाकर और इसका छिड़काव करते हैं। तो 27 तारीख को मैं इसका छिड़काव कराऊंगा। एक और है गोदरेज का डबल PGR, आप उसे भी कर सकते हैं।
इस तरह से आप देखेंगे कि मुख्य रूप से पांच ग्रोथ रेगुलेटर हैं। ये आपकी चॉइस है पढ़कर कि आप कौन सा प्रयोग करना चाहते हैं। ये हुई ग्रोथ रेगुलेटर की बात। किसान साथियों, जो अंतिम बात है वो ये है कि मैंने 27 मई ही क्यों चुना। किसान साथियों, 27 मई इसलिए चुना कि मुझे 25 और 30 दिन के बीच का समय चुनना था। मैं 30 तारीख भी ले सकता था, लेकिन जब मैंने फोरकास्ट देखी तो 28, 29, 30 और 31 तारीख में 10% से लेकर 20% तक बारिश दिखा रहा है। अब ये 10% हो सकता है मेरे खेत के या मेरे गांव के आसपास ही हो जाए या मेरे 20% में आ जाए, पता कुछ नहीं है। तो मुझे ये सावधानी रखनी है कि अगर तीन दिन लगातार थोड़ी-थोड़ी बारिश हुई तो जो भी मैं स्प्रे करूंगा, स्प्रे करने के बाद आपको कम से कम छः घंटे बारिश नहीं होनी चाहिए। वैसे तो आठ घंटे कहते हैं, पर कम से कम छः घंटे नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैं 27 को ये स्प्रे करवा दूंगा और अगर 28 को बारिश होती है या नहीं होती है या 29 को, उससे मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और मेरी काफ़ी कलियां निकल चुकी होंगी और उन्हें फूल बनने से पहले ही मुझे ये इसका छिड़काव करना है। 30 तारीख के बाद जो अब 30 जून आएगी, 30 जून तक मेरे सारे फूल निकल चुके हैं। वो चीज़ मैं फिर आपसे साझा करूंगा अगली वीडियो में। किसान साथियों, ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे अवश्य लिखें। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।